धोका दड़ी से एक ही प्रॉपटी को कई लोगों को बेचना बसान नहीं होगा जानकारी के मुताबिक केंदर सरकार ने प्रॉपटी में धोका दड़ी रोकने के लिए खास रणनीती तयार की है जिसके तहट प्रॉपटी के रेजिस्ट्रेशन के दस्तावेज ओनलाइन होगे सूत्रों के मुताबिक प्रॉपटी के धोका दड़ी रोकने के लिए सरकार अब 30 साल तक पुरानी प्रॉपटी के रेजिस्ट्रेशन डिजिटल करेगी जिसके बाद रिजिस्टेशन के दस्तावेज ओनलाइन देखे जा सकेंगे इसमें सभी तरह के लैंड रिकॉर्ड के लिए पोर्टल बनेगा उस ओनलाइन पोर्टल पर कोई भी चाकर देख सकेगा कि किसकी प्रॉपर्टी का मालिक कौन है किसने किसको बेचा और कब बेचा सूत्रों के मुताबिक विवाद निप्टारे के लिए इंडिपेंडेंट ग्रिवांस रिड्रेसल सिस्टम बनेगा जिसके तहर तैसमे सीमा में विवादों का निप्टारा किया जाएगा आपको पता दे कि 2008 में लैंड रिकॉर्ड मॉडरनाइजेशन प्रोग्राम शुरू किया गया था राज्यों ने नई जमीन के रिजिस्ट्री ओनलाइन शुरू की है अधिकांश राज्यों ने 2-3 फीजी रिजिस्ट्री ओनलाइन डाली है सूत्रों के अनुसार प्रोपर्टी मामलों पर भी सरकार का फोकस Ease of Doing Business की तरह ही होगा मीडिया रिपोर्टर्स के मताबिक सरकार प्रोपर्टी ओनर्शिप के लिए नया कानून लाने की तयारी में है इसके तहत अपने Fixed Assets के मालिकाना हग के लिए उसको अधार से लिंक गराना जरूरी होगा इसे जमीन मकान की खरीदारी में धोका दड़ी रोकने के साथ बेनामी समपत्ती का भी खुलासा होगा रिपोर्टर्स ने बताया है कि अपने प्रोपर्टी को अधार से जो भी link कराएगा उसकी संपत्ती पर कबजा होता है, तो उसे छुडाना सरकार की जिम्मेदारी होगी या फिर सरकार मुँ आफजा देगी. अधार लिंख नहीं कराने, पर सरकार जिम्मेदारी नहीं लेगी. अधार को प्रापटी से लिंग कराना और अप्शनल होगा, अगर लोग चाहते हैं कि सरकार उनके संपती की गैरेंटी ले तो अधार लिंग कराना ही होगा ऐसे ही लेटेस को परेपाने के लिए बैल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें घंडेवाद